Hello my dear friends and welcome to all in my youtube channel महेश वाइट बोड वीडियो and in this video you are going to watch आप हाती नहीं इंसान है So let's begin एक आदमी कईसे गुजर रहा था तबी उसने सलक के किननारे बंदे हातीयों को देखा और अचनक रुख गया उसने देखा कि हातीयों के अगले पयर में एक रस्सी बंदी हुई है उसे इस बात का बड़ा अच्रज हुआ कि हाती जैसे विशाल का जीव लोही की जंजीरी की जग स्रेप एक छोटी से रस्सी से बंदी हुई है यस पस्त था कि हाती जब चाते तब अपने बंदन को तोड़ कर कई भी आजा सकते थे पर किसी वज़े से वो ऐसा नहीं कर रहे थे उसके पास खड़े महावद से उसने पूचा कि भला यहाथी किस प्रकार इतनी शांती से यहाँ खड़े है और भागने का प्रयाज भी नहीं कर रहे है दब महावद निका इन हातियों को छोटे पर से ही इन रस्तियों से बांदा जाता है उस समय इनके पास इतनी शक्ति नहीं होती कि इस बंदन को तोड़ सके बार बार प्रयास करने के बाद भी रसी ना तोल पाने के कारण उनने देरे देरे यह यकिन हो जाता है कि वो इन रसीयों को नहीं तोल सकते और बड़े होने पर भी उनका यह यकिन बना रहता है इसलिए वो कभी इसे तोलने का प्रयासी नहीं करते आत्मी आच्चर में बढ़ गया इताकतवर जानवर स्री पिसले अपना बंदन नहीं तोड़ सकते क्योंकि वो इस बात में यकिन करते है इन आतियों की तरह ही हम में से कितने लोग स्री पहले मिली असपलता के कारण लिमान बेटे है कि अब हमसे ये काम नहीं हो सकता और अपनी बनाएवी मानसिक जंजिरों में जकले जकले पुरा जीवन गुजार देते है याद रखी है असपलता जीवन का एक हिस्सा है और निरंतर प्रयास करने से ही सपलता मिलती है यदि आप भी ऐसे किसी बंदन में बंदे है